बिस्मिल्ला रमान रहीम, डॉन सेल्डन अकेडमी और तमाम उर्दू और इंग्लिश मेडियम के तुलबा और तालबार, आज मैं आपको मोशन एंड फोर्स, चैप्टर नमबर फोर, मोशन एंड फोर्स के नुमेरिकल शुरू से समझाना शुरू करूंगी, आप अगर समझ न चाहें, तो ये लेक्टर अटेंड कीजिये, इस्टुडेंट, नुमेरिकल नमबर 4.1, डेटर्माइन दा अक्सलरेशन ओफा कार, आफ मास 900 किलोग्राम, वेन अनेट फोर्स ओफ, 2700 नूटन, एक्स ओन इड, हमें अक्सलरेशन मालुम करना है, इस तरा मालुम करना है, जिसकी कम्यात मास 900 किलोग्राम है और उस पर कुवात 2700 न्यूटन अमल कर रही है। सुडेंट सबसे पहले हम डेटा बनाएंगे इस question का 4.1 का इसमें मास कम्यात दी गई है M 900 किलोग्राम। उवात फोर्स F दी गई है 2700 न्यूटन 2700 न्यूटन इसमें हमें मालूम करना है acceleration A इसरा उसके आगे question mark की हमें मालूम करना है। हम इसमें Newton के दूसरे कानून की equation इस्तमाल करेंगे F is equal to M multiplied by A हमें इसरा acceleration A मालूम करना है A को आप छोड़ दीजे M इससे multiply हो रहा है right hand side से left hand side पे ले जाईए M इधर multiply दे रहा है F force को ये divide देगा M तो हमारी equation बन जाएगी A is equal to F upon M values put करिए F की 2700 Newton and M की 900 kilogram 900 kilogram 2 0 से 2 0 से ये 2 0 से cancel 9 1 से 9 9 3 से 27 acceleration हमारा इस तरीके से हमारा जो acceleration आया वो 3 meter per second square हमारा acceleration हासिल हुआ Students now question number 4.2 A car of mass 1000 kilogram traveling at 72 km per hour is uniformly brought to rest over a distance of 40 meter fine A the average acceleration B the average braking force एक car जिसकी कम्याद mass 1000 kilogram है 72 km फी घंटा की रफ्तार से हरकत में है और rest में आ जाती है सुकून की हालत में आ जाती है रुख जाती है 40 meter का फासला तै करने के बाद हमें इसमें दो चीज़े मालुम करना है average acceleration और दूसरी चीज़ मालुम करना है average braking force और रोकने वाली कुवत students हम data सबसे पहले बनाएंगे car की कम्याद mass m हमें दिया गया है 1000 kilogram क्योंके कार आगे जाके रुख जाती है लेहाजा वी एफ आखरी व्लास्टी वी एफ इस इक्वल टू 0 meter पर सेकिंड कार फासला तेह करती है S 40 meter हमें कार का औसत इसरा acceleration मालुम करना है इसके इलावा brake लगाते हैं तो कुवत इस्तेमाल होती है वो कुवत braking force मालुम करना है दो चीज़े मालुम करना है उसके आगे हम कुश्चन मार का इस्तेमाल करेंगे इस student को और से देखिए कि वी आई हमें क्लो मीटर पर आवर में दी गई है हमें इसको मीटर पर सेकिंड बनाने के लिए पीछे के lectures में मैं काफी समझा चुकी हूँ क्लो मीटर को मीटर बनाने के लिए 1000 से 72 को 1000 से मल्टिप्लाय देना पड़ेगा पर अपॉन 60 मल्टिप्लाय बाद 60 आवर को 60 से मल्टिप्लाय देंगे तो वो मिनट बन जाएगा और ये दूसरे 60 से मल्टिप्लाय देंगे तो वो सेकिंड बन जाएगा इस तरह हमें जो cancel सब करने के बाद हमारा आया 20 मीटर पर सेकिंड अब हमारा योनिट जो पहले क्लो मीटर पर आवर था वो मीटर पर सेकेंड में चेंज हो गया है equation of motion लगाएंगे 2AS is equal to VF square minus VI square क्योंकि हम पहले इस तरह मालू कर रहे है acceleration मालू कर रहे है अब values put करिए 2 multiplied by AS की value जो उपर दी गई है data में 40 is equal to VF data में हमें दी गई है 0 meter per second minus VI square VI हमने अभी-अभी meter per second में चेंज किया है 20 multiplied by 20 upon formula में हमारे यहां से यह जो 2 और यह तो हमें मालू करना था 2 multiplied by 40 यहां हम denominator में ले आए हैं तो 0 minus 20 multiplied by 20 20 पे square था तो और यहां से 2 multiplied by 40 denominator में आ गया यहां सिर्फ A हमने रखा क्योंकि A को हम मालू कर रहे हैं अब आप जो एक ही table से cut रहे हैं आप उसको cut दीजे 4 1s are 4, 4 5s are 20 यह 0 से cut चुका है 2 1s are 2, 2 1s are 2 हमारा acceleration इसरा A आया है minus 5 meter per second square क्योंकि गाड़ी रूख गई है तो हमारा यह इसरा acceleration नहीं है बलकि यह मनफी इसरा है अपता है और इसको declaration भी कहा जाता है या retardation भी कहा जाता है इसके इलावा हमें इसमें breaking force मालू करना है उसके लिए हम Newton के हरकत की दूसरी मसावात इस्तमाल करेंगे Newton के दूसरे कानून की मसावात इस्तमाल करेंगे Newton's second law of motion F is equal to MA F is equal to M की value क्या है M कितना है डेटा में देखिए 1000 kilogram multiply by A हमने अभी अभी हासिल करा है minus 5 meter per second square thousand multiply दें 5 से 5000 Newton breaking force हमारी आ गई 5000 Newton force का unit होता है Newton Students अगर आपको ये lecture समझ में आया हो तो आएंदा वीडियोस हासिल करने के लिए Don Children Academy का चैनल सब्सक्राइब करें